दोस्तों एसटी scholarship काफ़ी दिनों से नहीं आ रही थी, तो आप सभी को पता होगा कि एसटी scholarship ना आने का क्या रीज़न है कि केंद्र सरकार ने राज्य सरकार के लिए जो है बजट पास नहीं किया है। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, अभी हाल ही में बजट पास हो चुका है एसटी स्टूडेंटों के लिए केंद्र सरकार की तरफ से, और वो कोई छोटा मोटा बजट नहीं है दोस्तों, लगभग 100 करोड़ का बजट है जो राज्य सरकार के लिए पास करके दिया है विभाग ने। लेकिन बड़े समस्या ये आ रही है कि जो बजट है क्या ये अभी पास हुआ है या फिर लेट हुआ था। और दोस्तों ये बजट पास हो गया तो सरकार अब बजट का जो पैसा है एसटी स्टूडेंटों का जो कब देने वाली है, काफ़ी डिटेल है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो कंप्लीट वीडियो में ही बात करने वाले हैं अपनी एसटी के नए बजट के ऊपर। लेकिन दोस्तों अब तक चैनल को सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको एक बार अपनी जो जनजातीय मंत्रालय है इस पर लेके चलता हूं और आपको मैं यहां से दिखा देता हूं। आप डायरेक्टली यहां पर देख सकते हैं scholarship का ये पोर्टल है जो मैंने आपके लिए ओपन कर रखा है। अब इसमें pre matric, post matric, national scholarship या फिर national fellowship, national award, DBT voucher योजना, बहुत सारी scholarship ऐसी हैं जो केंद्र सरकार के द्वारा इनका बजट है भारत के सभी राज्यों के लिए दिया जाता है। अब आप इसमें एक ये भी देख सकते हैं कि जो मैंने आपको दिखा रखा है इसमें अमाउंट रिलीज इन करोड़ टिल जुलाई 2023, 2023 में 534 करोड़ का जो बजट है ये राज्य सरकार के लिए दिया है भारत सरकार ने। लेकिन ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि राजस्थान के लिए दिया है, राजस्थान नहीं, इसमें सभी राज्य आते हैं। लेकिन मैं आपको एक बार अपने जो बजट है राज्य सरकार को दिया है भारत सरकार ने, उसी बजट पर मैं आपको यहाँ से लेके चलता हूँ। तो दोस्तों चलिए मैं आपको एक बार ये बजट ओपन करके बता देता हूँ। तो यहाँ से जैसे कि मैं आपको अभी ये बजट का ऑप्शन है जो यहाँ से ओपन करता हूँ तो आपको यहाँ आप देख सकते हैं जो बजट पास हुआ है विभाग के लिए कितना बजट भारत सरकार ने दिया है। तो ये यहाँ से थोड़ा टाइम लेगा लोडिंग डाटा दिखाने में। तो दोस्तों जैसे ही ये यहाँ से ओपन हो जाएगा तो इसके लिए हमें वेट करना होगा। तो फाइनली ये यहाँ से ओपन हो चुका है, ओपन हो गया। अब मैं आपको इसमें लेके चलता हूँ post matric scholarship, pre post सबके अलग अलग बजट आते हैं दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सभी का एक साथ नहीं आता। प्री का अलग आता है, पोस्ट मैट्रिक अलग आता है, नेशनल का अलग आता है। अब आस अब आप इसमें ना ग्राफिक की मदद से आप देखेंगे तो आपको सबसे पहले तो यहाँ पर पता चलेगा 2023-24 का फाइनेंशियल ईयर है, यानी आपकी जो scholarship का पेमेंट है जो आना बाकी है इस ईयर में, उनकी मैं बात कर रहा हूँ, उनका बजट है जब अभी हाल ही का। इनका बजट देख सकते हैं ऑल स्टेट का दिया हुआ है। तो इसमें मैं अब राजस्थान को शो करवा देता हूँ आपके लिए। तो ये राजस्थान आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 105। दोस्तों ये जो करोड़ है बजट है करोड़ों में आता है, तो राजस्थान का दिखा हुआ है आपको, ये राजस्थान पॉइंट है आपको दिख गया होगा नीचे की साइड में 105 करोड़ का बजट दे रखा है दोस्तों। ये देख लीजिए ये ओपन हो चुका है। राजस्थान एकेडमिक ईयर 2022-23 का बजट है दोस्तों, तेईस चौबीस में आपको शो हो रहा है, जो टोटल अमाउंट 105 करोड़ का है। अब आप सोच रहे होंगे ये बिल तो पुराना भी हो सकता है, कब पास हुआ कब नहीं हुआ। तो इसका जो नोटिफिकेशन है विभाग के द्वारा, जो इसका आदेश है वो डाले गए थे। चलिए मैंने कब डाले हैं वो भी आपको शो करवा देता हूँ इसमें। तो ये मैंने डायरेक्टली यहाँ से इसको ओपन कर रखा है पीडीएफ को, आप चाहे हो तो इसको वहाँ जाके भी ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहले आप देख लीजिए, ये है government of India ministry of tribal affairs scholarship division, ये विभाग का नाम है दोस्तों। इन्होंने अब क्या कहा है, pay amount officer ministry of tribal Shastri Bhavan new Delhi. Subject क्या कहता है इसमें कि जो आपको मैं शॉर्ट में हिंदी में ही बता देता हूँ कि राजस्थान सरकार के लिए towards reverse and year 2022-23, यानी कि राजस्थान सरकार के लिए दिया गया है 2022-23 का जो है आपके यहाँ देख सकते हैं scheme for post matric scholarship scheduled tribe student, यानी एस टी स्टूडेंट की बात कर रहे हैं, और फाइनेंस ईयर 2023-24 में ये आया है, लेकिन ये बजट आपको शो कर रहा है 2022-23 का। कहाँ आपको दिख जाएगा, आपको यहाँ नीचे की साइड यहाँ आप देख सकते हैं, ये आपको दिखेगा 22-23 का। अब टोटल अमाउंट यहाँ पर आपको दिख रहा होगा रुपीज़ वन हंड्रेड फाइव करोड़, यानी कि 105 करोड़ का बजट है ये जो आपके लिए दे दिया है विभाग की तरफ से। अब आप देख सकते हैं इसमें 2022-23 के स्टूडेंट हैं उनके लिए ये अलग से आया था। अब आया कब है ये भी मैं आपको डेट बता बता देता हूँ। इसमें आप देख सकते हैं 105 करोड़ का बजट ये दिखाया गया है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह आ जाती है कि बजट दो आ चुका है, लेकिन ये बजट पास कब किया है तो अभी इसमें डेट डली हुई नहीं है। लेकिन दोस्तों ये जो है मैंने जब डाउनलोड की थी तो यहाँ पर फाइनली दोस्तों मिल गई है डेट, जे 21 जून 2023 को ये बजट विभाग ने दे दिया है राज्य सरकार के लिए। राज्य सरकार भी कौन सी, राजस्थान सरकार। तो दोस्तों ये राज्य सरकार के लिए जो बजट दिया है विभाग ने, तो अब इस बजट का पास होने के बाद में बजट आ भी गया है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह भी आती है कि 105 करोड़ का बजट लेने के बाद भी राज्य सरकार ने अभी तक आपके लिए एक रुपया भी ट्रांसफ़र नहीं किया है, जो कि स्टूडेंट हैं 2022-23 के। अब आपको पता होगा कुछ दिन पहले भी यहाँ से लगभग छः सात महीने पहले तक तो बिल आए थे एस टी स्टूडेंटों के, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अब छः महीने बाद में और आज तक जो स्टूडेंट है इनका बिल नहीं आ रहा, जबकि विभाग के लिए स्पेशल 105 करोड़ का बजट दिया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, राज्य सरकार और केंद्र सरकार में कुछ मतभेद हो गया था। उसका रीज़न ये था कि राज्य सरकार चाहती थी कि अन्य कैटेगरी के scholarship भी भारत सरकार प्रोवाइड करवाए, जिसमें साठ परसेंट हिस्सेदारी भारत सरकार अपनी दे। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ओबीसी कैटेगरी का जो बजट है वो कम्प्लीटली यहाँ से जो राजस्थान सरकार देती है, उसमें कुछ ही परसेंट है जो केंद्र सरकार की तरफ से मिलता है। तो इस प्रकार के कुछ इश्यू थे जो यहाँ पर कंप्लीट नहीं हो पाए थे राज्य सरकार के लिए। लेकिन अब सभी बातों को ख़त्म करके एक ही बात आपके लिए बता देता हूँ डायरेक्टली कि जो बिल आ रहे आ रहे हैं और जो अब एसटी के आने बाकी हैं, राज्य सरकार ने अभी तक नहीं दिए और राज्य सरकार अब आपको नहीं देगी। अब ये फिर बिल कौन देगा और कब देगा? तो दोस्तों ये बिल आपको जनवरी में मिलेंगे, यानी कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये निकलने के बाद में जनवरी से आपको ये मिलने लग जाएंगे, हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों बजट राज्य सरकार के लिए दिया है, इस राज्य सरकार ने आपको पैसा ट्रांसफ़र नहीं किया तो ये इस विभाग की गलती रही है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि राज्य सरकार पैसा खा जाएगी स्टूडेंटों की और वो पैसा स्टूडेंटों के लिए नहीं मिलेगा। आने वाली सरकार आपके लिए पैसा देने वाली है और बजट भी पास हो चुका है, तो जल्दी से जल्दी आपको जल्दी से ये चीज़ मिलने लग जाएगा जो बिल आप सभी स्टूडेंटों के लिए बने हुए हैं। तो यह है आपके राजस्थान की एसटी स्टूडेंट है जो उनकी जानकारी। तो दोस्तों अब आपको करना क्या है, आपको अब कुछ भी नहीं करना। जिन स्टूडेंट को रेड फ्लैग आ रहा है वो अपना फॉर्म एक बार ज़रूर चेक कर लेना है, scholarship स्टेटस और और भी कोई समस्या आ रही है तो वो भी आप अपडेट चेक करते हुए रहना है। और नए अपडेट ज़रूर इसमें कुछ बदलाव हो रहे हैं तो आपको टाइम पर बता देंगे, वो भी आप ज़रूर देखते हुए रहना है। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ कंप्लीट जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लेना और अपने साथियों को भी वीडियो शेयर कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।